क्या सच में बिगड़ चुका है मोहित रहना और उनकी वाइफ अदिती शर्मा का रिष्टा क्या दोनों जल्द लेने वाले हैं तला फेमस एक्टर मोहित रहना की पर्सनल लाइफ में भारी खटपट की खबरे सामने आई है कहा जा रहा है कि मोहित रहना की शादी में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा और ये बाते तब तेजी से फैली जब मोहित ने इंस्टा अकाउंट से अपनी सभी वेडिंग फोटोस को डिलीट कर दिया जिनमें उनके साथ अदिती भी थी उनकी शादी में खटपट की खबरे सोशल मीडिया पर खूब ट्रेंड कर रही है हाला कि इन खबरों में कितनी सचाई है फिलहाल इसकी पुष्टी ना तो मोहित ने की और ना ही उनकी वाइफ अदिती ने बतादी कि मोहित और अदिती ने एक जनवरी 2022 को शादी की थी सर्प्राइज वेडिंग कर मोहित रहना ने सभी को चौका दिया था मगर अब जिस तरह से मोहित ने अपनी शादी की तस्वीरे डिलीट की है उससे तो ऐसा ही लग रहा है कि दोनों के बीच में कुछ तो खटपर चल ही रही है अगर आप मोहित रहना की इंस्टा पर जाएंगे तो पाएंगे कि शादी की ज्यादा तर तस्वीरे डिलीट है इतना ही नहीं मोहित ने अदिती के साथ पहली हुली की तस्वीर भी हटा दी है इन सभी तस्वीरों के गायब होने के बाद उनके अलग होने की खबरे आने लगी है मोहित और अदिती के साथ में बस एक फोटो है जो 1 जुलाई 2022 को पोस्ट की गई थी विल अभी दोनों की शादी को एक साल का वक्त भी नहीं बीता कि मोहित अदिती की शादी में भारी खटपट होने की खबरे खुब सुर्ख्यां बटोर रही है कहा तो ये तक जा रहा है कि मोहित अपनी वाइफ अदिती से अलग रह रहे हैं बता दे कि अदिती शर्मा और मोहित की जोड़ी फान्स की फेवरेट जोड़ी थी अदिती शोबिस इंडस्ट्री से नहीं है और वो टेक्निकल बेक्ड़ाउंड से है मोहित अपनी परसनल लाइफ को काफी प्राइवेट रखते हैं मोहित और अदिती की मुलाकात एक कॉमन फ्रेंट के जरीय हुई थी फिर दोनों की धीरे धीरे बाते होने लगी और वो कपल बन गए कुछ समय डेटिंग लाइफ इंजोई करने के बाद दोनों ने धूमधाम से शादी की थी लेकिन अब जिस तर से मोहित और अदिती की साथ की तस्वीरे जिलीट हुई है उससे लोग हैरान हो रहे हैं हाला कि अभी इन खबरों पर मोहित या उनकी वाइफ की तरफ से कुछ भी क्लेरिफिकेशन नहीं दी गई लेकिन फैंस यही दूआ कर रहे हैं कि दोनों की शादी में खटपट किये तमाम बातें तमाम खबरें गलत ही साबित हो